सब्सक्राइब कीजिए डिजिटल इंडियन चैनल को और बेल आइकन दबाईए ताकि आपको मिले मेरे वीडियो की अपडेट सबसे पहले चाहिए और इसी तरीकी के फोन मैं आपके ढूंड के लाया हूँ काफी मुश्किल था और काफी टफ फाइट भी थी उनमें से काफी अच्छे फोन चूज करके लाना दोस्तों कोई असान काम नहीं था लेकिन मैंने किया है इस वीडियो के अंदर मैं आपको बतांगा वह सभ करते हैं मेरा नाम है संदीप और चैनल का नाम है डिजिटल इंडियन दे चैनल विद वाय फेक्टर सबसे पहला फॉन जो मैं लेकर आ रहा हूं वह साड़े साथ हजार रुपे की रेंज में है थोड़ा सा पहले इससे सस्ता मिलता था लेकिन अब जो है वह साड़े साथ रुपे की इंडर आपको फुल नौच वाला डिस्प्ले मिलने वाला है 6.2 इंचीज का HD प्लस डिस्प्ले आपको मिलेगा साथ मिलेगा आपको 13 MP2 मेगा पिक्षल का रियर कैमरा तो फोडोग्राफिय आपकी अच्छी हो जाएगी पांच मेगा पिक्षल का सेलफी कैमरा इसकंदर आपको मिलने वाला है, साथ ही मिलेगी 4,320 mAh की दमदार बैटरी, दोस्तों ए 1.8 GHz की फिक्वेंसी पे काम करता है, और इसकंदर आपको face unlock भी मिलता है, triple slot आपको मिलेगा, तो 16 GB की memory पे आप थोड़ा सा निराज मत हुएगा, क्योंकि दो SIM लगाने के बाद भी अलग से आप 256 GB तक अपनी storage को बढ़ा सकते हैं, यह phone आपको काफी अच्छी rich feel देने वाला है, क्योंकि mirror look इसकंदर आपको मिलेगा, अगर मैं इस phone के drawback की बात करो तो इसकंदर fingerprint scanner आपको नहीं मिलता है, बाकि 7,000 रुप में brand भी काफी अच्छा है और phone की look काफी अच्छी है इसके अंदर, और camera performance भी आपको ठीक टाक मिल जाएगी, तो 7,000 रुप में अगर आपका budget है तो Realme C1 आप phone ले सकते हैं, look wise और performance wise यह आपको निराश नहीं करेगा, दोस्तों दूसरे अगर phone की बात करूँ तो वो है Redmi 6, यह आपको 8,499 रुप मिल जाएगा, मैं बात कर रहा हूँ 3GB और 32GB वाले variant की जिसको आप 2,56GB तक बढ़ा सकते हैं, इसके अंदर आपको 5.45 इंचिस की HD plus screen मिलेगी, इसके साथ ही आपको मिलेगा 12MP प्लस 5MP का rear camera और 5MP का ही front camera, 3000MHz की सिंदर आपको battery मिलेगी और 2.0GHz की frequency पर चलने वाला Hideo का P22 का आपको processor मिलेगा, दोस्तों सिंदर आपको face unlock और finger print scanner जो हैं दोनों ही मिलने वाले हैं, लेकि मेरा ये मानना है कि MI का phone जो है वो इस range के अंदर 3000MHz की battery के साथ मिलना, थोड़ा सा battery जो है मैं मानता है इसके आपको कम मिल रही है, और ये मेरा first बनता है दोस्तों आपको बताना जिस बीचाए वो realme C1 हो या फिर आपका Redmi का phone हो, अगर जो अच्छी चीज़े होंगी वो भी आपको मैं बता देता हूँ, और जो चीज़े ठीक नहीं है वो भी आपको बता देता हूँ, तो 3000MHz की battery मुझे लगता है इसके अंदर कुछ कम है, पूरा दिन निकालना शायद इतना असान नहीं होगा, उन लोगों के लिए जो phone को थोड़ा सा जादा यूज़ करते हैं, और अगर मैं आपको Redmi 6 के बारे में बता रहा हूँ और आपका बजट थोड़ा सा बढ़ रहा है, मैं तो 9900R में आप जा सकते हैं Redmi Y2 के लिए, और यह definitely उससे कहीं जादा अच्छा option आपके लिए होगा, अगर आपके आज 1500 रुपे एक्स्ट्रा हैं, जादा खर्च करने के लिए, इसकी configuration मैं आपको बतायता हूँ, मैं बात कर रहा हूँ 3GB और 32GB वाले variant के बारे में ही, इसके लिए आपको मिलता है Qualcomm Snapdragon 625 का processor, जो की 2.0GHz में 2GHz की frequency पर चलता है, 16MP का इसके लिए आपको AI का selfie camera मिलेगा, काफी अच्छी इसकी picture quality आपको मिल जाएगी, साथ ही मिलेगा आपको face unlock का feature, dual rear camera इसके लिए आपको 12MP प्लस 5MP का support मिलने वाला है, fingerprint scanner भी इसके लिए मिल जाएगा, तो आपको दोनों चीज़े मिलने वाली है, face unlock भी और fingerprint scanner भी, dual nano sim लगाने के बाद भी आप अलग से micro SD card लगा सकते हैं, इसके अंदर भी आपको 3000 के आसपास की mAh की battery मिलती है, जो की 3080 mAh की battery मिलती है, तो दोनों ही phones के अंदर drawback जो है, वो 3000 mAh की battery का होना है, rest phone दोनों अच्छे हैं, और खासकर Y2 जो है, वो phone काफी अच्छा है, अगर मैं camera performance की बात करता हूं तो, दोस्तो इस से अगले अगर phone की बात करों, तो वो मेरा one of the favorite phone है, और हो भी क्यों ना, इतनी कमाल धमाल जो configuration इन्हों ने डाल दी है, दस हजार के अंदर अंदर, जिस phone के मैं बात कर रहा हूं है, Asus का Zenfone Max M2, मैं बात कर रहा हूं, 9999 रुपे वाले model के बारे में थोड़ा मिलता कम है, availability का थोड़ा issue आता है, तो बिल्कुल लपक के आप इसको ले लिजेगा, क्योंकि इससे बेटर option, आज की तारीख में मिलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, Snapdragon 632, बढ़ी latest processor है, अच्छा processor है, उसके उपर इस चलता है, 3GB कि संदर आपको RAM मिलेगी, 32GB कि संदर आपको storage मिलेगी, इसको बढ़ा सकते हैं 2TB तक, वैसे मैं आपको बात बदाता हूँ, यह 2TB तक बढ़ा सकते हैं, यह बहुत सारे आपको YouTubers बोल देंगे, लेकिन 2TB की जो external, आपको microSD slot, जो आपको card लगाने को मिलेगा न, इतना महिंगा मिलेगा कि, phone से भी जादा महिंगा है, बट चलो hype बनाने के लिए 2TB बहुत अच्छी बात है, बट मुझे रखता हैं कि 32GB, 64GB का storage भी को यह लगाएगा इसके इंदर extra, फिर भी बढ़ाना चाहें, तो 2TB तक आप इसको बढ़ा सकते हैं, 6.26 inches का आपको HD Plus का display मिलता है, और वो notch वाला कमाल का display इसके नरवा को मिल देगा, 4000 mAh की आपको दमदार battery मिलेगी, जो बड़े अराम से आपका एक दिन निकाल देगी, और इसके speakers जो हैं बड़े कमाल के speakers हैं, तो अगर आपको गाना, music वगरा दा शौक है, तो definitely आपको यह entertain कर पाएंगे, टिपल स्लोट का आप इसने support में लगाने की, दो sim लगाने के बाद भी अलब से आप memory card लगा सकते हैं, तो बहुत ही कमाल का यह phone है, और look wise भी काफी अच्छा लगता है, notch वाला display है, latest processor है, दमदार camera है, और बहुत ही बैतरी बैटरी लाइफ है, कम से कम इस phone के बारे में मेरे पास कुछ भी ऐसा negative नहीं है कि मैं आपको बता सकूँ, तो बिलकुल अगर आपको यह phone मिल रहा है, तो instantly इसको ले लिजेगा, आपका 10,000 रुपे का budget है, यह one of the best phone available है, आज की तारिक में 10,000 की range के अंदर, और हम बात करते हैं अभी next phone के बारे में, दोस्तो अगले अगर मैं phone की बात करूँ तो वो है Infinix का Note 5, मैंने इस phone को इसलिए include किया है, क्योंकि यह company काफी time से बहुत मैनत कर रही है, और काफी अच्छे phones लेके आ रही है, और definitely यह phone का इस list में होना बनता था, क्योंकि 9,000 रुपे की range के अंदर, जो configuration उन्हें दी है, जिससे कि लुक्स यह इस phone में दे पा रहे हैं, वो इतना असान नहीं होता दोस्तों, तो Infinix का Note 5, 8,999 रुपे के अंदर, 3 GB और 32 GB के storage के साथ, 3 GB के RAM और 32 GB के storage के अंदर आपको मिलती है, साथ में आपको मिलता है, 5.99 इंचिस का Full HD Plus डिस्प्ले, इसके अंदर आपको 4,000 mAh की बैटरी मिलेगी, Helio का P23 का आपको processor मिलेगा, जो की AI को support करता है, 12 megapixel का आपको rear camera मिलता है, जब की selfie के लिए कमाल का, 16 megapixel का front camera मिलता है, stock Android का, 8.1 Oreo का experience आपको मिलेगा, 3 slot, जी हाँ, 2 आप SIM card लगा सकते हैं, इसके अलावा आप memory card भी इसके अंदर लगा सकते हैं, पादी glossy सी इसके अंदर काफी finish आती है, काफी अच्छा look इसके अंदर बन के आता है, तो अगर आपका budget 9,000 रुपे का है, और आप एक अच्छा दंदार phone लेना चाहते हैं, तो ये भी एक पूरी full specification के साथ आपको मिलता है, 9,000 रुपे के बजट के अंदर, इसके अलावा Lenovo का K9 Ore phone है, जो लगब इसी configuration में आता है, 8,000 रुपे के ही price tag पे आता है, लेकिन उसमें Helio का P22 का processor मिलता है, उसमें आपको 3 GB की RAM और 32 GB की storage मिलती है, लेकिन उसका सबसे बड़ा USB है, dual camera का होना मतलई, front में और rear में, दोनों में ही आपको dual camera का support मिलेगा, जो की 13 MP plus 5 MP का rear में, और front में भी 13 MP plus 5 MP का होता है, 5.7 इंचिस की आपको full HD screen मिलेगी, और 3000 mAh की battery मिलेगी, तो ये दोनों phone जो है, 8,999 रुपे के अंदर आपको मिलते हैं, इन दोनों phone पे अगर आपका 9,000 रुपे का budget है, तो आप जा सकते हैं, इसके अलाब असूस का Zenfone Max Pro M1, जो थोड़ा सो पुराना हो चुका है, 18-9 के एसपेट इशो के नहीं आता है, लेकिन कमाल का phone है, वो भी अगर आपका 9,999 रुपे का budget है, या फिर रियल्मी का 2, जो की 9,000 रुपे का असपास में आएगा, लेकिन Diamond Cut की उसमें काफी अच्छी लुक आती है, उस phone के लिए भी आप जा सकते हैं, ये थे लगब वो सारे phone, जो सारे साथ से 10,000 रुपे के बीच के आपको रेंज में मिल जाएंगे, और इसके साथ ही मैंने आपको बताया कि कौन से phone में क्या आपको थोड़ा बहुत cons भी हो सकता है, उमीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, इसी तरीके की वीडियोस देखने के लिए आप चैनल के साथ बने रहेगा, मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी ही नेक्स वीडियो के अंदर,